कौन कहता है बिना हलवाई के laddu नहीं बन सकते? वैसे तो ये एक ट्रेडिशनली मिठाई है, लेकिन हमारे यहाँ मंदिरों में प्रसाद में बनाई जाती है। तो जी नमस्कार, मैं हूँ उमंग फ्रॉम baavlees किचन और माँ अन्नपूर्णा जी के आशीर्वाद से आज हम बनाने जा रहे हैं Besan के Laddu. वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Besan के Laddu बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए Besan. हलवाई जो laddu बनाते हैं वो Besan दरदरा होता है और हमारे घर पे जो Besan होता है वो ज्यादातर फाइन होता है। तो सबसे पहले हम उसे दरदरा बनाएंगे। यहाँ पर सभी चीजें हम लेंगे परफेक्ट नाप से। Besan हमने लिया है 2.5 कप। अब इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच घी और 2 बड़े चम्मच ठंडा दूध। अब इसे अच्छे से मसलना है। थोड़ी मेहनत लगती है लेकिन रिजल्ट भी तो ही अच्छा आता है। हमारे गुजराती में इसे धाबो दीदो कहते हैं। अब इस Besan को एक छन्नी से छान लेंगे ताकि सारी गांठें निकल जाए। हो गया ना Besan दानेदार। अब इस Besan से हम बनाएंगे laddu, जिसके लिए लेंगे एक पैन और उसमें डालेंगे घी। हमने शुरू में ही आपको बताया था कि सब कुछ चीजें नाप के साथ चलनी चाहिए। तो जितना हमने Besan लिया है यानी कि 2.5 कप, तो उससे आधा घी डालेंगे, यानी कि 1 कप से थोड़ा ज्यादा। घी अच्छे से मेल्ट हो गया है और थोड़ा गर्म भी हो गया है। तो अब इसमें डालेंगे Besan.
अब इसे धीमी आंच पे गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक अच्छे से भूनना है। अब इसे इसी तरह से 15 मिनट तक धीमी आंच पे ऐसे ही चलाते रहना है। इसे चलाते हुए 15 मिनट हो चुके हैं और बढ़िया सी खुशबू भी आने लगी है। अब हम क्या करेंगे, इसमें 2 से 3 बार पानी के छींटे डालेंगे ताकि बेसन अच्छे से खुल जाए। दोबारा से इसमें ऐसे ही पानी के छींटे डालेंगे। इसे 2 से 3 बार करेंगे तब अच्छे से बेसन खुल जाएगा। इसका Besan Laddu नाम रखने से कुछ वीआईपी नहीं हो जाता। आपणे मंदिर मगजनी जो लाडवी હોય ना ई। आजकल ये कैमरा वाली बाई मेहनत बहुत कराती है। आपने देखा ना पिछले दूधी का हलवा और अब ये बेसन के Laddu. अब जब भी कुछ मिठाई की रेसिपी होगी तो हम ये खड़े खड़े नहीं बनाएंगे, नीचे बैठ के बनाएंगे। देखिए बेसन को हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और फैला देंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। अब इसे भी 2 मिनट तक ऐसे ही चलाते रहेंगे और डालेंगे इलायची पाउडर। बेसन का मिक्सचर ठंडा हो गया है तो अब इसमें डालेंगे चीनी का बूरा, वो भी नाप के साथ। यहाँ पर हमने लिया था 2.5 कप बेसन, तो उस हिसाब से उससे आधा चीनी का बूरा।
ये हो गए हमारे बेसन के Laddu तैयार। Laddu नहीं, Laddu तो अब हम बनाएंगे जो आप किसी भी शेप में बना सकते हो। अब इतनी मेहनत की है तो टेस्ट भी करना पड़ेगा। चेक करते हैं। हमारे Laddu तो बिल्कुल दानेदार बने हैं। अब हो गए हैं बेसन के Laddu तैयार। आप भी एक बार घर पे ट्राई जरूर कीजिएगा। बिगिनर हो तब भी बन जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय, टेक केयर।
Oh no!
<laughs> बंद करें।
क्या कर रहे हो शेफ?
बेसन का मिक्सचर पंखे के नीचे ठंडा हो रहा है, ठंडा।
हो जाएगा आज के आज?
ये देखिए हो गया।
हो गया? ओके।
अब हो गए बेसन के Laddu तैयार। आप भी एक बार घर पे ट्राई कीजिएगा, अगर आप कीजिएगा।